सकते हैं और बड़ी जानकारी इस वक्त हम आप तक पहुँचा रहे हैं, क्योंकि आज से शुरू हो रही हैं लगभग 80 स्पेशल ट्रेनें और अब 310 ट्रेनें पटरी पर दौड़ती नजर आएँगी। ये सभी ट्रेनें कानपुर, वाराणसी, गोरखपुर, लखनऊ से चलने वाली है, जिसमें आप सफर कर पाएँगे और आपका अब सफर आसान भी हो जाएगा, क्योंकि तमाम ट्रेनें लगभग चल रही हैं और पहले से 30 स्पेशल ट्रेनें चल रही थी, लेकिन अब 310 ट्रेनें पटरी पर दौड़ती हुई नजर आएँगी, जो कहीं ना कहीं आपको एक सुकून भरा सफर आप उसमें जरूर कह सकते हैं, क्योंकि स्पेशल ट्रेनें चलेंगी और किस तरीके से उसमें आप सफर कर पाएँगे वो जानकारी भी हम आप तक लगातार पहुंचाएँगे। और इस वक्त जो हम आपको जानकारी दे रहे हैं कि 80 स्पेशल ट्रेनें और चलाई जा रही हैं, इससे पहले 30 स्पेशल ट्रेनें चल रही थी, लेकिन आप इसको गोरखपुर से भी आप ट्रेन जिस तरीके से रवाना होगी, लेकिन आपको ध्यान किन बातों का रखना होगा वो हम आपको बता देते हैं। इन ट्रेनों में यात्रा करने वालों को रेलवे स्टेशन पर कम से कम 90 मिनट पहले पहुँचना है। रेलवे स्टेशन पर सभी यात्रियों की स्क्रीनिंग की जाएगी, उसकी जानकारी भी हम आपको दे रहे हैं, क्योंकि जब आप स्टेशन पर पहुंचेंगे तो आपकी स्क्रीनिंग सबसे पहले की जाएगी। अगर किसी भी यात्री में कोरोना के लक्षण दिखाई देते हैं तो उस यात्री को ट्रेवल करने की अनुमति नहीं दी जाएगी, यानी आप ट्रैवल नहीं कर सकते अगर आप में कोरोना के लक्षण पाए जाते हैं। यात्रियों को अपने मोबाइल पर आरोग्य सेतु ऐप भी इंस्टॉल करना होगा, इस बात का भी आप ख्याल रखें। जब आप यात्रा कर रहे हैं तो इस ऐप को डाउनलोड करें और कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए भारतीय रेलवे यात्रियों को तकिए, कंबल, पर्दे और ये भी आपको जानकारी दे दें कि जो चादर की बात करते हैं, तौलिए की बात करते हैं, तो अन्य जो चीजें हैं वो नहीं दी जाएँगी आपको, आपको ये खुद ही लेकर आने होगा। जो ग्राफिक्स के माध्यम से हम, हमने आपको समझा दिया कि अगर आप ट्रेनों में सफर करते हैं तो आपको इन बातों का ध्यान रखना होगा। तो लगातार हम आपको जानकारी दे रहे हैं, लेकिन चारबाग से गौरव पांडे हमारे साथ जुड़ रहे हैं रेलवे स्टेशन से, तमाम जानकारी वो आप तक पहुंचाएँगे। गौरव, जानकारी दीजिएगा क्योंकि किस तरीके की व्यवस्था है, इस वक्त कोरोना काल चल रहा है और जो पहले व्यवस्था थी कि कंबल तकिया दिया जाता था जब ट्रेन में यात्रा की जाती थी, लेकिन अब वो नहीं दिया जाएगा। किस तरीके की व्यवस्था आपको देखती है जब आप रेलवे स्टेशन पर पहुँचे हुए हैं, वहां पर क्या कुछ यात्रियों का कहना है, कैसी व्यवस्था है, फटाफट से जानकारी दीजिएगा, कुछ तस्वीरें भी दिखाइएगा।
हर्ष, इस वक्त मैं राजधानी लखनऊ के चारबाग रेलवे स्टेशन बड़ी लाइन पर खड़ा हूँ और यहाँ से आपको नज़ारा दिखाऊँगा। दूर दूर तक आज का कहा, आज के अनुसार करीब 80 स्पेशल ट्रेनें चलने जा रही हैं। 310 ट्रेनें टोटल अब पटरी पर दौड़ना शुरू हो जाएँगी। लेकिन आप कोरोना का डर समझने का प्रयास करिए, पूरे स्टेशन पर सिवाय स्टाफ के कोई भी नहीं है। ना तो सुबह एक शताब्दी ज़रूर गई है लखनऊ से दिल्ली के लिए, मगर फिलहाल पूरे स्टेशन पर ना तो कोई जाने आने वाला यात्री है और ना ही किसी प्रकार के सुरक्षा उपकरण। यह एंट्री गेट है, एंट्री गेट पे ना कोई पुलिस, ना किसी प्रकार का टेम्परेचर नापने के लिए कोई थर्मामीटर, ना किसी प्रकार की कोई और व्यवस्था। ये आज से स्पेशल ट्रेनें चलनी थी। पूरे देश भर में आज से 80 स्पेशल ट्रेनों को चलाया जा रहा है। इसके पहले श्रमिक स्पेशल ट्रेन चली थी जो सिर्फ श्रमिकों को लाने आने आने ले जाने के लिए थी। उसके बाद स्पेशल ट्रेनें चलाई गई और अब स्पेशल ट्रेनों के बाद आज से 80 ट्रेनों का आवागमन शुरू होना था। लेकिन अब आप समझिए कि इस वक्त के हालात ऐसे हैं कि कोरोना के डर से पब्लिक यूं अवेयर है कि यहाँ पर ट्रेन होगी। हो सकता है किसी की दो बजे, ढाई बजे, तीन बजे के बाद ट्रेन हो, मगर यहाँ पर किसी भी तरीके से कोई यात्री का भी आवागमन नहीं दिख रहा है। आपको बता दूं कि जो स्पेशल ट्रेनें हैं वो टोटल अस्सी ट्रेनें हैं, स्पेशल ट्रेनें जो पूरे देश भर में आज चलेंगी। लेकिन फिर भी आ, कुछ लोग यहाँ ज़रूर हमें नज़र आए हैं अब वेटिंग एरिया के पास। स्टाफ के हैं ये लगभग लगभग, और जो आवागमन के लिए यहाँ से जा रहे हैं हर्ष।
बिल्कुल।
तो हालात ये हैं कि आज जरूर स्पेशल ट्रेनें चल रही हैं। नब्बे मिनट पहले आपको स्टेशन आना होगा, खुद का आरोग्य सेतु ऐप जो आपके मोबाइल पर हो वो दिखाना होगा।
गौरव, किसी रेलवे अधिकारी से आपकी बातचीत हो पाई हो, क्या कुछ तमाम जानकारी है?
उसके
क्योंकि ग्राफिक्स के माध्यम से इससे पहले हमने दिखा दिया है अपने दर्शकों को किन किन चीजों का आपको पालन करना होगा और कौन सी गाइडलाइंस आपको जो दी गई है उसका आपको पालन करना बेहद जरूरी है। क्या अधिकारी कहते हैं जब वहां की व्यवस्थाओं की बात करें, क्या आपकी बातचीत हो पाई है लोगों से, अधिकारियों से, अगर आप बातचीत कर पाए तो?
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये दिखा दूं कि देखिए ये एक लखनऊ मेल खड़ी है इस वक्त जो एसी सुपरफास्ट है, तकरीबन छः घंटे का सफ़र लेती है और लखनऊ से दिल्ली पहुंचा देती है। सुबह साढ़े पाँच बजे ये जाती है। पर्दे पूरी तरीके से सीट पर नहीं है, जो चूंकि ये सेकेंड।
बिल्कुल गौरव, तमाम जानकारी गौरव सीधे चारबाग रेलवे स्टेशन से।